दोस्तों, इस वीडियो में ज़मीन से जुड़ी कई महत्वपूर्ण टॉपिकों पर बात करेंगे। देखिए, कई लोगों ने, कई लोगों ने अपनी अपनी समस्याएँ रखी, अपने अपने प्रश्न पूछे। उन्हीं प्रश्नों को मैंने टॉपिक बनाकर उन समस्याओं का निवारण और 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 भी जो उन प्रश्नों से लोगों को सीख मिल सकती है, लोगों को कुछ महत्वपूर्ण जानकारी मिल सकती है, जिसके, जिससे उनके साथ कोई धोखाधड़ी या मान लीजिए ऐसी समस्याएँ उनके सामने ना आए, तो उन सभी समस्याओं का, उन सभी टॉपिकों पर महत्वपूर्ण, जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक में, जो भी महत्वपूर्ण जानकारी है वो मैं इस वीडियो में दूंगा। देखिए, कई ऐसे टॉपिक हैं, जैसे मान लीजिए कई प्रश्न हैं जिनको मैं शॉर्ट में आपको बता दूं। जैसे पहला प्रश्न है कि भाई ज़मीन खरीद ली है लेकिन उस पर बाद में पता चला कि लोन है, अब दाखिल खारिज कैसे होगा और क्या प्रॉब्लम आ सकती है। ठीक है, पहला प्रश्न ये है। दूसरा है कि भाई दाखिल खारिज हो गया है लेकिन नेट पर शो नहीं हो रहा है, तो क्या समाधान, क्यों नहीं हो रहा है। तीसरा जो है वो है कि भाई ज़मीन जो है वो 20 लाख में तय हुई थी लेकिन अब वो 25 लाख रुपए में दूसरे व्यक्ति को बेच रहा है, तो अब क्या कर सकते हैं। चौथा प्रश्न है कि क्या माँ पैतृक संपत्ति को किसी दूसरे व्यक्ति को बेच सकती है नहीं। तो इन सारे प्रश्नों के जवाब मिलेंगे, यानी कि ये सारे टॉपिकों पर बात करेंगे और महत्वपूर्ण जानकारी देंगे। तो बने रहे वीडियो के एंड तक। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न है वो ये है कि अगर ज़मीन खरीद ली है, रजिस्ट्री भी हो गई है, परंतु बाद में पता चला कि विक्रेता ने उस पर, उस ज़मीन पर लोन ले रखा है, तो अब दाखिल खारिज कैसे होगा, कृपया बताने का कष्ट करें। तो अगर सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि अगर आप मेरे चैनल से पहले जुड़े होते, मेरे वीडियो देखते होते, तो शायद आपके सामने ये समस्या आती ही नहीं, क्योंकि मैंने पहले कई वीडियो लोन संबंधित बनाए हैं कि ज़मीन पर लोन है तो क्या करना चाहिए। चलो बात आते हैं इस प्रश्न पर। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि जो आपने ज़मीन की रजिस्ट्री कराई है, ठीक है, तो जब आपने रजिस्ट्री कराई थी तो आप ऑनलाइन विवरण निकाल के तुरंत देख सकते थे, ऑनलाइन तुरंत पता चल जाता आपको कि इस जो ज़मीन है इस पर लोन है या नहीं है, तुरंत आप देख सकते थे। बहुत सरल तरीका था। अगर आप नहीं देखना चाहते, वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप देख सकते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो भाई यही था कि आपको पता करना चाहिए था, लापरवाही आपकी रही। दूसरा, अब बात आती है कि भाई रजिस्ट्री हो चुकी है, ठीक है, हो सकता है कि भाई आपने सारे पैसे भी दे दिए हों। सपोज दैट जैसे मान लीजिए आपने 20 लाख की कोई ज़मीन ली है, बाद में आपने रजिस्ट्री करा ली, तब बाद में आपको पता चला कि भाई इस पर 2 लाख रुपए की लोन है, ठीक है, तो भाई वो रजिस्ट्री ज़मीन तो आपने खरीद ली, रजिस्ट्री भी करा दी, लेकिन जब तक आप जो है वो लोन बैंक का, जिस भी बैंक का है, चाहे वो एसबीआई का है, चाहे वो किसी भी बैंक का है, ग्रामीण बैंक का है, जब तक आप उस लोन को 2 लाख रुपए लोन जो है जमा नहीं कर दी जाएगी, तब तक वो व्यक्ति वो जो ज़मीन है वो उसी व्यक्ति के नाम रहेगी जिस व्यक्ति ने लोन ली थी, जिस व्यक्ति ने वो ज़मीन बेची थी। भाई जिसने खरीदी उसके नाम आएगी ही नहीं सर, यानी कि दाखिल खारिज होगा ही नहीं जब तक लोन पूरी नहीं दी जाएगी। तो अब भाई इसमें यही होगा कि आप जो है, आपको लोन जो है, जितनी भी लोन है वो आपको देनी पड़ेगी, जितनी भी उस ज़मीन पर लोन है वो आपको देनी पड़ेगी, ठीक है। अगर मान लीजिए आप उस पर दबाव बना सकते हैं या मान लीजिए आप उस पर प्रेशर डाल सकते हैं कि भाई अपनी पूरी लोन चलाए, ठीक है, या मान लीजिए अगर उसका पैसा आपके पास कुछ बचा है तो आप उसका पैसा ले जाकर वो लोन चला सकते हैं, उसके बाद ही वो ज़मीन आपके नाम आएगी, उसके बाद ही उस ज़मीन का आपके नाम दाखिल खारिज होगा, ठीक है। आपकी समस्या, आपके जो भी सवाल था आपका जवाब मिल गया। दूसरी बात है, दूसरा सवाल वो है कि भाई दाखिल खारिज हो चुका है लेकिन नेट पर शो नहीं हो रहा है, क्या करें? देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं, यदि आपकी दाखिल खारिज की डेट जो है वो पड़ चुकी है, आपका दाखिल खारिज हो चुका है और नेट पर शो नहीं हो रहा है, आपको पता है कि दाखिल खारिज कर दिया गया लेकिन नेट पर शो नहीं हो रहा है, तो आप अपने जो भी संबंधित लेखपाल है, जो भी आपके क्षेत्र का लेखपाल है, आप लेखपाल से मिलें, या जिससे आपने जिसे भी दाखिल खारिज करने को कहा था, जिसे दाखिल खारिज का काम सौंपा था, आप उससे भी मिल सकते हैं। जो भी आपका बैनामा लेखक हो या मान लीजिए आपका लेखपाल हो, तो आप उससे कह सकते हैं कि भाई आप मेरा नेट पर शो क्यों नहीं हो रहा, समस्या पूछ सकते हैं कि भाई क्यों नहीं हो रहा है। और ऐसा भी होता है कि भाई नेट पर शो जो है वो कुछ देर से होता है, यानी कि 15-20 दिन या एक महीना लग जाता है, उसके बाद शो होता है। तो आप जो भी संबंधित लेखपाल है या जो भी बैनामा लेखक था आपका, जिसने आप आपने जिसको भी दाखिल खारिज के लिए पैसे दिए थे, आप उससे पूछ सकते हैं कि भाई नेट पर क्यों नहीं शो हो रहा है, ठीक है। और कोई आगे समस्या है तो आप कमेंट करके और भी पूछ सकते हैं। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए अगला प्रश्न है, इसमें लिखा है कि सर मैंने ज़मीन जो है वो 20 लाख में ख़रीदी है और पैसा एग्रीमेंट में लिखवा कर दिया है, लेकिन उसी ज़मीन को दूसरा इंसान 25 लाख में ख़रीदना चाहता है। अब ज़मीन का मालिक मेरे नाम ज़मीन नहीं करवा रहा है, लेकिन एग्रीमेंट में दोनों के सिग्नेचर करवा लिए। इस कंडीशन में ज़मीन क्या मेरे नाम हो सकती है? यानी कि इन्होंने ज़मीन तय कर ली, पैसा भी दे दिया, एग्रीमेंट भी कर लिया, लेकिन इनके नाम रजिस्ट्री नहीं हुई है, ठीक है, सीधी सी बात है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं, देखिए अगर इन्होंने पैसा जो है 5 लाख भी उस ज़मीन का पहुंच गया होगा या 1 लाख भी रुपया अगर पहुंच गया होगा, जिसे हम बयाना भी कहते हैं, या मान लीजिए जब एग्रीमेंट कराते हैं तब वो अगर इनका एग्रीमेंट हो चुका है, ठीक है, जैसे मान लीजिए उन्होंने 20 लाख में ज़मीन खरीदी है, ठीक है, और अगर उन्होंने 1 लाख भी रुपया दे दिया है, जिसकी ज़मीन है, मालिक जो बेच रहा है, विक्रेता को अगर 1 लाख रुपए दे दिया है और एग्रीमेंट बनवा लिया है कि भाई बाकी के 19 लाख जो हैं वो 2 महीने के अंदर मैं दे दूंगा और 20 लाख में ये ज़मीन तय हुई है, अगर आपका एग्रीमेंट हो चुका है, दोनों लोगों के साइन हैं और एग्रीमेंट करने वाला जो है वो स्वस्थ है और वयस्क है, सभी शर्तें पूरी कर रहा है तो एग्रीमेंट को नहीं तोड़ा जा सकता है, ठीक है। चाहे फिर वो ज़मीन 25 लाख में बेचे, चाहे 30 लाख में बेचे, वो ज़मीन उसी को बेचनी पड़ेगी जिसके साथ एग्रीमेंट किया गया था। यानी कि यदि आपने उस ज़मीन को 20, उस ज़मीन का एग्रीमेंट जो है, वो ज़मीन जो है 20 लाख रुपए में तय की थी और आप पैसे दे भी चुके हैं, एग्रीमेंट भी हो चुका है, तो वो व्यक्ति जो विक्रेता है वो एग्रीमेंट नहीं तोड़ सकता है। अगर वो एग्रीमेंट तोड़ता है तो ऐसे में आप जो है उसके नाम केस फाइल कर सकते हैं, जो भी संविदा भंग हुई है उसके खिलाफ आप केस फाइल कर सकते हैं, जिससे वो ज़मीन जो है बेचने से रुक सकती है, ठीक है। लेकिन आपको ये सभी समय पर, समय रहते करना है, क्योंकि एग्रीमेंट ऐसा नहीं होता है कि भाई एग्रीमेंट किया और किसी ने भी तोड़ तोड़ दिया, तो एग्रीमेंट का फ़ायदा ही क्या है। तो भाई ये जो संविदा अधिनियम, जो कॉन्ट्रैक्ट अधिनियम बना है, तो इस कानून का फ़ायदा ही क्या है भाई? इस कानून का यही फ़ायदा है कि अगर आपने एग्रीमेंट कर लिया है तो सभी शर्तें आप पूरा करते हैं, तो एग्रीमेंट ऐसे नहीं तोड़ा जा सकता, और जो एग्रीमेंट तोड़ेगा उस पर केस किया जा सकता है और एग्रीमेंट जो है उसके पूरा ही कराया जाएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि भाई आज आपने, आज आपसे किसी में 20 लाख में चीज़ तय की है, एग्रीमेंट हो गया और कल वो जो है वो संविदा भंग कर दे कि भाई हम आपका एग्रीमेंट नहीं मान रहे, तो ऐसा नहीं हो सकता है। आप उस पर केस करें, अगर वो नहीं आपको 20 लाख रुपए में दे रहा है तो आप केस कर सकते हैं, ठीक है। आपको जो है वो 20 लाख रुपए में ज़मीन देनी ही पड़ेगी यदि आपकी संविदा की सारी शर्तें पूरी हो रही हैं तो, ठीक है। अब बात करेंगे अगले महत्वपूर्ण सवाल के बारे में। भाई अगला सवाल है, क्या माँ अपनी संपत्ति को एक ही वारिस को वसीयत कर, कर सकती है, तो ये वैलिड होगा या नहीं, यानी कि और जो संपत्ति जो है वो पैतृक संपत्ति है उन्होंने बताया, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर ये पूछ रहा है कि भाई जैसे मान लीजिए तीन बेटे हैं एक माँ के, तो क्या माँ पैतृक संपत्ति जो है वो किसी एक बेटे को दे सकती है, या सपोज that क्या वो माँ जो है उसकी संपत्ति जो है पैतृक संपत्ति जो उसमें मिली है हिस्से में वो क्या बेच सकती है? तो बिल्कुल वो बेच भी सकती है, वो वसीयत भी दे सकती हैं और वो दान भी दे सकती हैं, ठीक है। मैं आपको बता दूं कि पहले जो स्त्री जो थी उसके सीमित अधिकार, जो पैतृक संपत्ति थी उस पर सीमित अधिकार होते थे, यानी कि जब तक वो जिए अपने जीवन काल में उससे भरण पोषण प्राप्त कर सकती है, ठीक है। लेकिन अब जो है वो, अब जो नियम जो है वो 2005 के बाद ऐसा नियम हो गया है कि औरतों को सीमित अधिकार न होकर पूर्णतः अधिकार हुआ है, यानी कि वो संपत्ति को दान में भी दे सकती हैं, वसीयत भी कर सकती हैं और वो संपत्ति को बेच भी सकती हैं। यानी कि अब स्त्री को पूर्ण अधिकार संपत्ति पर प्राप्त होता है, ना कि सीमित अधिकार, ठीक है। आपको ध्यान रहे, अगर आपको पूर्णतः अधिकार और सीमित अधिकार और क्या माँ अपनी जो संपत्ति है वो किसी को बेच सकती है, अगर आपको ये वीडियो देखना है तो वीडियो की डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है वीडियो की, आप वीडियो देख सकते हैं। और देखिए अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगा है पूरा तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें।